टॉप सिक्स बेश्ट फाइब जी स्मार्टपोन अंडर सेवेंटीन थाउजेंड जाप आपको सेवेंटीन थाउजेंड के आंदर एमुलेट का डिस्पेर मिलेगा हांडेट एन एट मेगापिसल का कैमरा मिलेगा जाप आपको ओइस की सब्सक्राइब भी दिया गया है और आपकर मेंचल पर नए हैं तो श्राण को सब्सक्राइब जाब को ले ना ऐसे वीडियो फीचर में और भी देखने के लिए तो बिना टाइम मों इसके इसलिसकी जो सबसे पहले डिवाइस है उसके बाए में डिटेल्स में जान लेते हैं तो दोस्तो ए डिवाइस है लाभा की तरब से नियुली लॉंच डिवाइस लाभा ब्लेज कर 5G जो एक काफी संदर सा डिवाइस है तो दोस्तो सबसे पहले बात करें लुक एंड डिजाइन की तो एप आपको कार्व एमलोड डिस्पेले मिलेगा उसकी सरसाथ डिवाइस की वहीट 189 ग्रम है तो ग्लास बैक होने की बज़े से थोड़ा सा हैबी है डिवाइस काफी स्लिम है इन हैंड फिल आपको एकदम फ्रीम देगा आपको 120 हज के रिफ्रेशेट मिलने वाल है और ब्राइटनेस की बात करें तो यहां पर आपको 800 नीट पिक ब्राइटनेस मिलेगा जो आट्डोर पर आपको काफी मदद करेगा तो ओवारोल डिस्पेले की बड़े में बात किया जिए प्राइस पॉइंट की सबसे काफी सं वाल है रेयर पर आपको triple camera setup देखने को मिलेगा जापे main camera 64 megapixel का होने वाल है जिससे आप फोर के 30 एपिस तक भीड़ो सुट का असरेक्टिव उसके साथ 8 megapixel का अल्टा वाइट कैमरा भी दिया गया है जो इस पास पन्ट है काफी आच्छी बैते बहुत सरे expensive device में भी आपको 30 एपिस तक भीड़ो सुट कर सेकतू कैमरा के quality overall price point की हिसाब से decent है तो मुझे personally price point की हिसाब से display की साथ सत कैमरा भी काफी अच्छा लगा तो दोस्तों next बात करते इसकी performance की बारे में तो दोस्तों इस device पर आपको मिलने वाला मिलने वाल है performance wise भी काफी संदा सा device है थोड़ी बात gaming भी आप इस device पर कर सकते हो और दोस्तों बात करें इस device की बैटरी की तो यहाप आपको 5000 image का large बैटरी मिलता है उच 33 watt fast charging जिसकी मादर से 50% charge से 30 minute में हो जाएगा security पर यहाप आपको in display fingerprint की support दिया गया है 3.5 mm jack नहीं मिलेगा उसकी साथ यहाप आपको dual speaker की support भी दिया गया है और दोस्तों device रान होने बोले android 13 पर बहुत ही जालदे यहाप आपको android 14 के update मिल जाएगा तो दोस्तों इतो होगा इसकी सभी फीचर आप बात कर लेते हैं इसकी प्राइस की वर्म में तो इसकी जो 8GB प्लस 28GB बहुत है उसकी current टाइम पर प्राइस 18,000 है पर कोई भी सेल या पर आता है तो आप आपको 1000 रूपी का discount बिल जाता है डिसकों की पास इसकी प्राइस 17,000 की असपास आजाता है तो इस प्राइस पर काफी संदर सा एक डिवाइस है जहाप आपको सिर्फ 18,000 की आंदर सबी फीचर जितना कुछ दिया जा सकते है सब कुछ प्रोवाइट किया रहे है तो आप अगर लेन चाहते हो तो अग बंद करके इस डिवाइस को ले सकती हो तो दोस्तो एग डिवाइस है रियल्मी की तरफ से निवले लॉच्ज डिवाइस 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 जो एक काफी संदर सा डिवाइस है तो बात करें इसके लूक एड डिजाइन की तो यह आपको बैक पर राउंड सेप पर कैमरा मोडूल मिलेगा प्लास्टिक बैक होगा उसकी साथ साथ अलूमिनियम फ्रीम में में मेल जाएगा डिवाइस की ओट है 190 ग्राम जो काफी हलका है तो लुक एन डिजाइन रियल्मी 11 स्रीस की सभी डिवाइस की सेम ही रहत है सिर्फ कालर में थोड़ी बहुत चेंज़ेस आता है दोस्तों बात करें इस डिवाइस की डिस्पले की तो यहाप आपको मिले वाले 6.72 इंचीस का फुल इस डिप्लाइस IPS LCD डिस्पले जहाप आपको 120 हांस के रिफ्रेसेट मेल जाएगा जो काफी अच्छी बात है उसकी साथ यहाप आपको 550 नेट पीक ब्राइटनेस की सापोर भी धिया गया है जहाप आपको 1080 इंडू 2400 पिंसल रेजुलेशन मेले वाले 20 इस्टू 9 रे पिक्सिल का होने वाले जिसकी मदास से अब 1080p 30 पे वीडियो शूट कर सकते हो उसकी साथ 2 मेगा पिक्सिल का एक डेप्ट कैमरा की साबूर भी दिया गया है और दोस्तों बात क्या जाए इस डिवाइस की फॉन गैमरा की तो यहाप आपको 16 मेगा पिक्सिल का एक सेल्पी क क्यामरा मिलने वाले जिससे भी आप 1080p 30 पे वीडियो शूट कर सकते हो उभारोल क्यामरा की क्वालिटी काफी अच्छी पॉटो और वीडियो निकाल सकते हो और दोस्तों बात क्या जाए इस डिवाइस की परफॉर्मेंस की तो यहाप आपको मिलने वाले मीडिया टेक यह डिवाइस फाइब और रॉप की तो यहाप आपको दो भी रिट मिलेगा जाप बेस भी रैप और वार एक दूसरी भी रिट पे मिलने वाला है और दोस्तों मुझे सबसे अच्छे लगी इस डिवाइस के इस डिवाइस पर आपको मिलने वाले 5000 एमिज का लाज बैटी उस डिवाइस पर आपको 67 वाट की चार्च रिंग मिलने वाला है जिसके मदर से अब 0-50% चार्च सर्फ 17 मिनिट पे कर सकते हूं जो काफी अच्छी बात है वाइप इस डिवाइस पर सेकेरोंटी पर साइड मांट एड फिंगर पिन की सबड दिया गया है एडिवाइस रा 8GB प्लस 120 8GB बाला भेंड है उसके काइन टाइम पर 17,000 है पर यहां पर मैक्सिमाम टाइम 1,000 या फिर उससे भी ज्यादा डिसकाउंट मिल जाते है तो डिसकाउंट की बाद इसके प्राइज 15-16,000 के अंदर रहते है तो इस पर पर आप अगर पाते हो तो काफी संद्या सा इक डिवाइस से आप इसे जारू ले सकते हो वह यह पर बात करें दूसरी भेरेंट की 8GB प्लस 256GB उसकी काइन टाइम पर प्राइज 19,000 ट्रिपल लाइन है तो आपकी रिकॉर्मेंट की हिसाब से आपको इस अभी बाई कर सकते हैं तो दोस्तों ए डिवाइस से भीबो की त दिस्पले जहां दोस्तों आपको एमोलोड डिस्पले मिल जाएगा विद 90Hz रिफ्रेस्ट आपको मिलेगा 1300 निट पिक बाइटनेस तो आउट्डोर पर आपको कोई भी दिखत नहीं और यहां पर आप हाई क्वालिटी पर कॉंटेंट कॉंजूम कर सकते हो तो डिस्पले क क्वालिटी काफि आच्छा है सब दोस्तों डिस्पले नहीं इसकी सारसाथ इसकी जो कैमरा वो भी काफिस संदर है यहां पर आपको मिलने वह बात करें फॉर्ण कामरा की तो यहां पर आपको मिलने वह बले 16 मेगापिसिकल का एक सिलफी कैमरा जिससे भी अप्टेंटी पी पर वीडियो सूट कार सेकत हूँ तो दोस्तों इस डुबाइस को अप कैमरा संटिक मुबाइल की लिए भी सबसेट और दोस्तों बात करें बैटरी की तो एक आपको मिले बाले प्रस्टी फॉर्टी फोर्वार्ट फॉर्ट सचिप्सेट जो 6NMPB से और दोस्तों यह प्रोसि फाइप मिनिट पे 50 परसेंट हो जाएगा दोस्तों इसकी प्राइज नॉर्माल टाइम पे 17,000 रहते हैं पर अभी सेल चल रहे हैं फिलिपकर्ट पे तो यह आपको को मिल जाएगो 2,000 रुपी का मैसिब डिस्काउंट और डिस्काउंट की बाद इसकी जो प्राइज वो 15,000 हो जाएगा इस टाइम पे आंडर 15,000 पे इंडर मार्केट पे यह मोबल वन अब दा बेश्ट है तो आपकर लेना चाटो 15,000 के आंदर एक 5G डिवाइस तो आप यह सारे डिवाइस है वो 24,000 यह पे 25,000 बेंस बरेन का प्राइज है तो 20,000 के अंदर सब एही डिवाइस है तो दोस्तो फीचर में सबसे पहले आपको मिल ले वाला है 6.78 इंचिस का Full HD Plus AMOLED काव डिस्पेली जापे आपको मिलेगा 120 Hz का refresh rate तो डिस्पेली काफी अच्छा है और दोस्तो रेजुलेशन की बात करें तो 24,000 x 1080 पिक्सल रेजुलेशन आपको मिलने वाला है और दोस्तो बात करें कैमरे की तो रियर पे आपको quad camera setup देखने को मिलेगा जापे mean camera 50 megapixel का होने वाला है उसकी सासाथ 8 megapixel का ultra wide camera और 2 megapixel का macro और 2 megapixel का depth camera आपको मिल जाएगा और पर main camera से आप फोर के तक video shoot कर सकते हो जो काफी अच्छी बात है और बात करें font camera की तो यह आपको मिलने वाला है 16 megapixel का selfie camera पारफॉमेंस की बात करें तो यह आपको मिलने वाले तो यह आपको मिलने वाले 13 5G band जो इंडिया की सभी टाइप की band को support करता है और उसकी सासाथ यह आपको 16GB RAM मिलेगा जो आपके 8GB प्लस 8GB virtual RAM होगा और उसकी सासाथ 256GB का ROM मिलेगा और दोस्तों इस mobile पर आपको मिलने वाले 5000 image का battery विच 66 watt की fast charging की साथ जो आपके mobile के 50% चार् clean OS मिलने वाला है जब आपको कोई भी ब्लूटो है और एड्स देखने को नहीं मिलेगा दोस्तों और फिचर की बात करें तो बैक की जो डिजाइन वह आपको ग्लास का मिलेगा इन डिस्प्लाइफ फिंगर पिन मिल जाएगा और दोस्तों इस mobile की आपको तीन कालर मिलेगा जो काफी प्यारा कलर है दोस्तों बात करें इसकी प्राइज की तो इसकी जो प्राइज पहले ज्यादा था पर अभी घटा के इसकी प्राइज को 70,000 कर देया है और मैक्सिमाम टाइम सेल पर इस 16,000 के आंदर आ जाता है जैसे कि आपको देख सेकते हो तो इस पाइस वन पर जो एक 5G डिवाइस है प्राइज की सबसे काफी तगरी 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 है उसकी साथ बैक पे आपको प्लास्टिक और लेदर दोनों भेरेंटी मिल जाएगा डिवाइस की ओट है ओल्ली 166.5 ग्राम तो डिवाइस काफी हलका है इन हैंड फिल्ड काफी अच्छा देगा उसकी साथ बात करे अधर फीचर की तो यहाप आपको मिलने वाले 6.5 इंचिस का फूल एच्टी प्लास पी ओएले डिस्प्ले जहाप आपको वान बिलियान से भी ज्यादा कलार देखने को मिलेगा डिवाइस की स्क्रीन काफी स्मूथ है क्योंकि आपको मिलने वाले 120 हाज की और दोस्तों आपडोर पे भी आपको कोई भी दिक्कात नहें आया गया क्यों दोस्तों इस डिवाइस पर आपको 1300 नीट पीक बाइस की सपर्ट भी दिया गया है बात किया जहें इस डिवाइस की क्यामरा की तो रहार पे आपको डॉल केमरा सेटैप देखने को मिलेगा जब पे में क्यामरा 50 मेगापिसल का होने वाला है विच ओई ऑ-ाई-एस थो इस को 16 मेगा पिसल का XLP कैमेरा मिलने वाला है जिसे भी अप्टेन एटिपी 30 एपीज पर वीडियो शूर कर सकते हो ओवरल कैमेरा की वालेटी ठीक ठक साहर प्राइच पांट की हिसाब से और दोस्तों एडिवास पारफोमेंस वाइस भी काफी तग रिए यह आपको मिलने वाला स्नेपडेगल 695 5G चीपसेट जो 6NMP बेस है और दोस्तों एक 5G चीपसेट है इसके एंट तो तुसकोर फोल लेक के आसपास है तो इस डिवास पर आप गेमिंग भी कर सकते हो थोड़ी बहुत बात करें रैम राम की तो यह आपको दो भेरेंट मिलेगा 8GB प्लास 256GB और 12GB प्लास 256GB यहाप आपको मिलने वाले 5000 इमीज का लाज़ बेटी उट 30 वाट फास चार्जिंग सेकेरिटी पर इस डिवास पर आपको इन डिस्प्ले फिंगर प्रिंट की सपोर्ट दिया गया है 3.5 mm जैक मिल जाएगा और दोस्तों यहाप आपको डॉल स्पीकर मिलने वाल ह इसकी साथ इस डिवास पर आपको IP54 की रेटिंग भी मिल जाता है जिसकी मादर से ए डिवास डास्ट एंड स्प्लेश प्रूब भी है डिवास पर आपको तीन कालर भेरिंट मिलेगा पार्सोनली मुझे जो रेट कालर नहीं काफी उनिक और काफी अच्छा लग रहा है तो इस पर आपको प्लास्टिक बैक की साथ प्लास्टिक फे मिलने वाले है डिवास की वेट 175 ग्राम है काफी हलका है पर आपको डूल क्याम्रा सेट अप देखने मों मिलेगा उसकी साथ साथ इस डिवास पर आपको आपको आईपी 5040 एक बे मिले वाला है तो डिवास काफी हलका है इन हैंफील काफी आच्छा देगा बात काड़ी डिवास की डिस्पेली की बारे में तो यहाप आपको मिले वाल है 6.67 इंचीस का Full HD Plus AMOLED डिस्पले जहाप आपको 1 billion से भी ज्यादा कलर मिलेगा वह यह पर आपको 120 हज रिफ्रेसेट मिले वाल है तो डिवाइस काफी स्मूथ होने वाल है उसकी सहसत आपको 1000 नीट पीक बाइट ने इसकी सापड भी द्या गया है तो आउट्डोर पे आपको कोई भी दिखकाच नहीं आएगा प्राइसपाण की सबसे डिस्पले काफी तग रहे है गेमिंग या फिर कॉंटेंट कॉंजूम के लिए काफी अच्छा होने वाल है और दोस्तों यहाप आपको कॉनिंग गोरिला ग्लास 5 की पोटेक्शन भी मिले वाल है वह बात क करें फॉंट कामरा की तो यहाप आपको 16 मेगा फिसल का एक सेल्पी कामरा मिल ले वाल है जिससे भी अप्टेने टिफी थार्टी एपिस तक भीडियो शोट कर सेक्टों बात करें डिवाइस की पार्फोमेंस की वार में तो यहाप आपको मिले वाल है मीडिया टेक डायम सी 6080 5G चीपसेट जो 6NM पर बेस है जिसके एंट उसको 450,000 के आसपास है तो कि पार्फोमेंस वाइस भी काफी अच्छा सा एक डिवाइस है रैम रॉम की बात करें तो यहाप आपको दू भीरिंट मिले वाल है 8GB 120, 8GB, 12GB, 256GB यहो फेस 2.2 टाइप के डिवाइस को पार देने के लिए यहाप आपको 5000 एमीज का बैटरी मिले वाल है 33W फार्स चार्जिंग तो दोस्तों यह तो गार इसकी सब भी में फीचर आप बात कर लेते हैं इसके अधर फीचर की बारे में तो सेकरोट्री पे यहाप आपको साइड माउंटेट फिंगर पिन मिले वाल है 3.5 मिले आपको नहीं मिलेगा आट ओप दा बॉक्स एडिवाइस एंडर 13 पर रान होने वाल है तो दोस्तों यह तो होगा इसकी सब फीचर आप बात कर लेते हैं इसकी प्राइस की बार में तो यहाप आपको दो फेंड मिलेगा जापे बेस ब्रेंट एट जिवी ओन डॉन डॉन ड बात करें 12GB 256GB का प्राइस के बार में तो उसकी काइन टेम पे प्राइस 17,000 डिसकाउंट यह आपको मिले वाल है तो इस प्राइस में काफी सांदा सा एक डिवाइस है आप अगल लेना चे तो जारू ले सकतू तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही तार बिरो अची तो ल डिजाइन की तो यहाप आपको मिलने वाल है रेयर पर त्रिप्रल केमर सेटप जहाप बैक कॉंप्लीट की ग्लास की होने वाला है इस डिवाइस की ओईट ऑनली 174 फोर गया में ग्लास बोटी की साथ भी काफी हाल का इन हैं फिल काफी अच्छा देगा वह बात करें इस ड आज की रिफ्रेशिट जो डिस्पेले को काफी स्मूथ कर देगा आउट्डोर पर आपको कोई भी दिक्कात नहीं आएगा क्योंकि आपको मिलने वाले थाउजन नीट पिक ब्राइटनिस जो काफी अच्छी बात है डिस्पेले को सेप राकने के लिए यह आपे दिया गया कॉर्णिंग गोईला ग्लास फाइब की प्रोटेक्शन जो अभी काफी अच्छी बात है और दोस्तों बात करें इस डिवाइस की कैमरा की तो रियार पर आपको त्रुपल कैमरा सेटप देखने को मिलेगा जापे मेन कैमरा अहां नेटन एट मेगापिसल का होने वाला है ज इसे भी आप 1080p 30 fps पर वीडियो शूर कर सकते हो बात करें इस डिवाइस की परफॉर्मेंस की तो यह आप आपको मिलने वाले मीडियाटेक डामेंड सिटी 6080 5G जिपसेट जो 6 नम पर बेसे इस डिवाइस के आपको तीन रैम रॉम भेरिंट मिलेगा है जापे फास्ट शि याप आपको मिले वाले साइड मॉड़ेट फिंगर पिंगर पिंट उसकी साथ इस डिवाइस पर आपको 3.5 mm जैक मिल जाएगा याप आपको डूआल स्पिकर की सापोर्ट देखने को नहीं मिलेगा सिंगल स्पिकर ही मिलेगा यह डिवाइस रान होने वाले एंडोई 13 और MIUI 14 पे उसकी साथ इस डिवाइस पर आपको IP54 की डास्ट एड़ स्प्राइस प्रूप की सब्सक्राइब भी दिया गया है तो दोस्तों यह तो गया इसकी सब भी फीचर आप बात करते हैं इसकी प्राइज की बढ़ में तो इसकी जो 6GB प्लास 28GB बला भेंट है उसकी करण टा पर मैक्सिमाम टाइम बेस ब्रेंट पर आपको 1000 यह पर 1500 इसके आसपास डिसकांट मिल जा रहा है डिसकांट की बात इसकी प्राइज 16,000 के असवास आ रहा है तो आपकी रिकॉर्मेंट की हिसाब से आप कोई से भी बहरेंट को चुज कर सब्सक्राइब